आइए दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Inqlab zindabad में। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज हम जो टॉपिक लेकर आए हैं उस टॉपिक का नाम है आदिवासी हिंदू नहीं है, जिसे हम आदिवासी गोंड समाज कहते हैं, वो हिंदू नहीं है। ये मैं अभी आपको आने वाले कुछ दो तीन मिनटों में सिद्ध करके बताऊंगा। आदिवासी हिंदू नहीं है, फिर भी कुछ बजरंग दली, कुछ संघी उनका उपयोग बजरंग दल में कर रहे हैं, जय श्री राम के नारों में कर रहे हैं, जबकि आदिवासी समाज का हिंदू धर्म से तनिक भी लेना देना नहीं है। आदिवासी समाज के बच्चों को इस्तेमाल किया जा रहा है। आज आदिवासी समाज का हाल जितना बुरा है उतना बुरा किसी का भी नहीं है। आज जिन आदिवासियों को डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर द्वारा मिले आरक्षण के अधिकार से नौकरी लगी है, जो कुछ व्यापार करते हैं, जो समाज में अच्छा पोजीशन रखते हैं, वो जब पीछे मुड़कर अपने आदिवासी भाई बहन को देखेंगे तो वो पाएंगे उनकी स्थिति बहुत दयनीय है। वो दो वक्त की रोटी को तरस जा रहे हैं, वो कपड़े के बनाए हुए झोपड़ों में, रास्तों के किनारों पर शहरों में रह रहे हैं। गांव में उनके हक अधिकारों की बात नहीं हो रही है, उनकी ज़मीन जंगल छीने जा रहे हैं, पानी से उनका अधिकार लिया जा रहा है, उन्हें जंगलों से माइंस के नाम पर, खुदाई के नाम पर, मिनरल्स के नाम पर हटाया जा रहा है, हर तरह से उनका हक लिया जा रहा है। इतना ही नहीं, उन्हें तुम छोटी जाति के हो, जबकि आदिवासी हिंदू नहीं है। हिंदुओं को ये कहने का अधिकार नहीं है कि आदिवासी छोटी जाति के हैं कि बड़ी जाति के हैं, ये कहने का हिंदुओं को अधिकार नहीं है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आदिवासियों के ऊपर जो अन्याय अत्याचार हो रहा है उसका हम हाल ही में एक एग्जाम्पल देखे थे। मुंबई के नायर अस्पताल में डॉक्टर पायल तड़वी, हमारी जो बहन है डॉक्टर पायल तड़वी, उसकी तीन महिला डॉक्टर प्रताड़ना करते थे, उसे सताते थे। क्यों सताते थे? कि वो आदिवासी समाज की है, वो आरक्षण से डॉक्टर बनी, इस पर उसे सताया जाता था, प्रताड़ित किया जाता था, मेंटल टॉर्चर किया जाता था, जिससे तंग आकर डॉक्टर पायल तड़वी हमारी बहन ने आत्महत्या कर ली। अब जो तीन सवर्ण लड़कियां ऊंची जाति की जिसे कहते हैं, जो उसे सताते थे, वो ये जान ले कि सवर्णों को भाजपा सरकार ने 10 प्रतिशत आरक्षण दिया है, बिना कोई मांग किए, बिना कोई मोर्चा निकाले। और जिस आदिवासी बहन को वो ताना देते थे कि तू आरक्षण के दम पर डॉक्टर बनी है, आरक्षण के दम पर किसी का हक मार रही है, उन्हें साढ़े छः प्रतिशत आरक्षण है। ये समझने की बात है। ये जो दिमागों में डाला जा रहा है कि आरक्षण किसी का हक मारता है, ये सरासर गलत है। आरक्षण किसी का हक नहीं मारता। आरक्षण उन दबे कुचले जो जातीय व्यवस्था ने जिनको हक नहीं दिया था, उनकी स्थिति सुधारने, उन्हें हक देने की बात करता है। 2017 का मैं आपको पुणे का एक एग्जाम्पल बताऊंगा। हम छत्रपति शिवाजी महाराज को मानने वाले हैं, हम डॉक्टर बाबा साहब को मानने वाले हैं, हम महिलाओं की इज्जत करने वाले हैं, हर महिला को माँ बहन बोलने वाले हैं। इसलिए मैं उस महिला का नाम आपको नहीं बताऊंगा, सिर्फ ये बताऊंगा कि 2017 में एक सनातन हिंदू या सवर्ण या ऊंची जाति की महिला ने अपने यहाँ काम कर रही एक ओबीसी महिला, जिसे धर्म ने शूद्र कहा है, उससे ये कहती है कि तुम्हारे हाथ का बना हुआ नैवेद्य यानी प्रसाद हमारे गणपति को चलता नहीं है। आज देश के ये हालत है। यूपी, बिहार और हरियाणा के कई हिस्सों में आज भी दलित समाज को शादियों में घोड़ी पर चढ़ने नहीं दिया जाता है। आज भी दलित समाज को मंदिरों में प्रवेश नहीं है। मंदिरों में प्रवेश करने पर उन्हें मारा जाता है, यहाँ तक कि उनकी हत्या कर दी जाती है। तो उन दलित, पिछड़े और धर्म से दबाए हुए समाज को हक देने का जो काम करता है वो आरक्षण है, वो किसी का हक मारता नहीं है। और जो ये कहते हैं कि डॉक्टर पायल तडवी हमारी जो बहन है वो आरक्षण के कारण आगे आई थी, तो वो ये समझ ले आदिवासी समाज को साढ़े छः प्रतिशत आरक्षण मिला है और सवर्ण समाज को भाजपा सरकार ने दस प्रतिशत आरक्षण दिए है। वो आरक्षण पर ना ही बोले तो बेहतर है। आदिवासी समाज हिंदू नहीं है, लेकिन जो शहर में आदिवासी आ गए, आस पड़ोस हिंदू बस्तियों में रहने लग गए, वो भी आज अपने आप को हिंदू बोलते हैं। मैं खुद ऐसे आदिवासियों के घरों में गया हूँ जिनके घरों में हिंदुओं के जितने भगवानों की फ़ोटो अवेलेबल है, सारे भगवानों की फ़ोटो होती थी, सारे। ये ब्राह्मणों के घर में नहीं होती है, लेकिन आदिवासियों के घर में बीच में भगवान शंकर और माँ काली की होती थी और चारों तरफ भगवानों की फ़ोटो होती थी और नीचे कुछ मट्टी या पत्थर के बने हुए कुछ देव रखे हुए होते थे। जब उनसे पूछा जाता है तो ये कौन है, तो वो कहते थे ये हमारे कुल देवता है और ये हमारे भगवान है।
आदिवासी हिंदू नहीं है, उन्हें जय श्री राम के नारे वालों से किनारा करना होगा। आदिवासी परंपरा में वे पंडित, पंडों और भज्जियों से कोई काम नहीं कराते हैं। वो जिनसे काम कराते हैं उसे बुआ, ढोली या जोगी कहते हैं, जो शादियों में और उनके अन्य धार्मिक कार्यक्रमों में काम करते हैं। आदिवासियों में जब बच्चा जन्म लेता है, मृत्यु होती है, तो उसे भोपा या जोगी को बुलाकर उसके कर्मकांड कराए जाते हैं। पंडित पंडे को नहीं बुलाए जाते। पर आज हमारे शहर में रहने वाले गोंड समाज के, आदिवासी समाज के लोग इतने मॉडर्न हो गए हैं, जब वो नया घर बनाते तो सत्यनारायण कराते हैं। शर्म आनी चाहिए उन्हें कि वो हिंदू नहीं है। ये भारत के हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट कहते हैं। फिर तुम क्यों हिंदू जाति व्यवस्था में अपने आप को हिंदू कहते हो? आदिवासी समाज में फेरे जो लिए जाते हैं, जमने फेरे जिसे कहते हैं, उल्टे लिए जाते हैं। एंटी क्लॉकवाइज घड़ी जिस तरीके से घूमती है उसके उल्टी दिशा में। हिंदू धर्म में सभी काम क्लॉकवाइज होता है, आदिवासी समाज में हर काम एंटी क्लॉकवाइज होता है। हिंदू धर्म से तुम्हारा लेना देना नहीं है। सत्यनारायण कराते समय, पंडित को अपना हाथ दिखाते समय, कुंडली बनाते समय तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम इस देश की असली मालक हो। आदिवासी, आदि मतलब बहुत पुराने वास करने वाले इस देश के आदिवासी हो। तुम इस इस देश पर सबसे ज़्यादा तुम्हारा हक है। आज तुम्हारी ही स्थिति हिंदू बनाकर इतनी दयनीय कर दी गई है कि आज तुम अपने आप को सिर्फ हिंदू समझकर, जय श्री राम को अपना भगवान समझकर अपनी रीति रिवाज, परंपरा और स्वतंत्र वीर बिरसा मुंडा की सीख भूल चुके हो। आदिवासी समाज का जो झंडा हुआ करता था वो एक त्रिकोणा झंडा होता था, जिसमें पूरा सूरज और तीसरे चौथे दिन का चांद, आधा चांद होता था और उसमें कुछ तारे बने होते थे ट्रायंगल के रूप में। पर आज आदिवासी समाजों के घर पर हमको भगवे झंडे दिख रहे हैं। भगवे झंडे से हमें परहेज नहीं है। भगवा भगवान गौतम बुद्ध के चीवर मतलब वो जो कपड़ा लपेट पहनते थे उसका रंग है। भगवा त्याग का रंग है। पर भाजपा ने सत्ता के लिए भगवे को एक सांप्रदायिक रंग दे दिया है। जय श्री राम एक धर्म का नारा है, पर भाजपा ने इसे राजनीतिक नारा बना दिया है। गोंड समाज हिंदू या आदिवासी समाज हिंदू नहीं है, उसके कुछ कोर्ट के जो ऑर्डर्स है उसके प्रमाण मैं आपको देता हूँ, कृपया आप उसको सुनिए और ध्यान दीजिए। सबसे पहला ऑर्डर जो है झारखंड हाई कोर्ट का ऑर्डर आया था 20 अगस्त 2015 में, केस नंबर था 186 ऑब्लिक 2008 का केस, जो 15 में उसका ऑर्डर आया था। उसमें साफ साफ माननीय न्यायाधीश ने कहा था कि आदिवासी हिंदू नहीं है। दूसरा ऑर्डर मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का ऑर्डर 5 सितंबर 2013 का, उसमें भी माननीय न्यायाधीश माननीय उच्च न्यायालय ने कहा था कि आदिवासी हिंदू नहीं है। केरला हाई कोर्ट का 27 सितंबर 2012 का ऑर्डर, उस पर भी माननीय उच्च न्यायालय ने कहा था कि आदिवासी हिंदू नहीं है। अब हम देश की सर्वोच्च माननीय सुप्रीम कोर्ट पर आते हैं। सुप्रीम कोर्ट का जो एक केस था Madhu Kishwar and others versus state of Bihar का, उसका ऑर्डर आया था 17 अप्रैल 1996 को कि आदिवासी हिंदू नहीं है। सुन लो मेरे आदिवासी भाई बहनों, आप हिंदू नहीं है। ये संघियों के, ये भाजपाइयों के नाद में तुम ना पड़ो, अपनी अस्मिता, अपनी संस्कृति बचा कर रखो। हिंदू के नाम पर आपकी अस्मिता, आपकी संस्कृति और आपकी जो धार्मिक पहचान है वो ख़त्म कर दी जा रही है। उस ऑर्डर में, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में 17 अप्रैल 1996 में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने ये कहा था कि Hindu succession act, succession act मतलब वारसान हक जो होता है 1956, ये आदिवासियों पर लागू नहीं होता क्योंकि वो हिंदू नहीं है। हिंदू मैरिज एक्ट 1954 ये आदिवासियों पर लागू नहीं होता क्योंकि वो हिंदू नहीं है। ठीक है, एक और सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, ठीक है, ये केस था doctor Surajmani Stella Kujur versus Durga Charan Hansda. ठीक है, इसका ऑर्डर आया था माननीय सर्वोच्च न्यायालय का 14 फरवरी 2011। ये डेट हम याद रख सकते हैं क्योंकि वैलेंटाइन डे होता है, हमको वैलेंटाइन डे बहुत अच्छे से याद रहता है। वैलेंटाइन डे के दिन 2001 को उसके जजेस ने वही केस था 186 ऑब्लिक 2008 का जो केस था झारखंड हाई कोर्ट का, वही केस में ऑर्डर दिया कि आदिवासी हिंदू नहीं है, कृपया आप अपनी संस्कृति, अपनी धरोहर, अपनी पहचान हिंदू के नाम से मत मिटाइए, उसे बचा के रखिए, अपनी भाषा को बचा के रखिए, अपनी भाषा का विस्तार कीजिए, अपनी संस्कृति का विस्तार कीजिए। और ये जो लोग आपको हिंदू बनाने की कोशिश कर रहे हैं वो आपके हक की बात नहीं कर रहे हैं। वो जो झोपड़पट्टियों में आज मैं जिस शहर में रहता हूँ उस शहर की बात कर रहा हूँ, सबसे ज़्यादा आदिवासी समाज के लोग रहते हैं, उस पर कोई बात नहीं कर रहा है। सिर्फ जय श्री राम बोलकर आपके हाथ में भगवा झंडा देकर आपको हिंदू बनाया जा रहा है, जबकि भारत का सुप्रीम कोर्ट कहता है कि आप हिंदू नहीं है। कृपया इस मैसेज को तमाम आदिवासी भाई बहन हर आदिवासी ग्रुप में डाले और हर आदिवासी तक पहुंचाए। इसके बाद मैं एक वीडियो बनाऊंगा, उसे आप ज़रूर देखना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़, कि हिंदू कौन है। ये जो कहते हैं ना, गर्व से कहो हम हिंदू है, हिंदू कौन है, इस पर बनाऊंगा। और इसी के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ। Inqlab zindabad, जय संविधान।